Hello everyone, welcome to my channel Physics by Neetu. Today we will discuss on Coulomb law in vector form. देखो जो बच्चे इस चैनल पे न्यू है मैं उन्हें बता दूं, क्लास ट्वेल्थ का सारा सिलेबस आपको इस चैनल में मिल जाएगा। चैप्टर वाइज सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप प्लीज़ वहाँ जाके चेक कर लेना। देखो हमने coulomb law के बारे में अंडरस्टैंड किया था। Coulomb law क्या बताता है? दो चार्जेस के बीच में इंटरेक्शन के बारे में बताता है। अकॉर्डिंग टू coulomb law, दो चार्जेस अगर हैं आपके पास जिनके ऊपर चार्ज Q1 और Q2 है, उनके बीच में फोर्स निकालने का फॉर्मूला क्या होता था? F equal to one upon four pi epsilon naught Q1 Q2 divided by R square. ठीक है, इस तरह से हम उन दोनों चार्जेस के बीच में जो फोर्स लग रही है उसका मैग्नीट्यूड इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर, ये हमने अंडरस्टैंड कर लिया था। अब देखो अगर हमें डायरेक्शन भी फाइंड आउट करनी है फोर्स की, तो उसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए? उसकी वेक्टर फॉर्म के बारे में पता होना चाहिए, है ना। मैग्नीट्यूड तो ये निकल गया, अब उसकी डायरेक्शन के बारे में पता करना है तो हमें coulomb law की क्या पता होनी चाहिए? वेक्टर फॉर्म। आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखो मान लेते हैं हमारे पास टू चार्जेस हैं, सेम चार्ज है उनके ऊपर, पॉजिटिव चार्ज मान लेते हैं हम, टू पॉजिटिव चार्ज हैं। देखो यहाँ पे एक ये वाला चार्ज मान लेते हैं, ठीक है, ये क्या है आपके पास? Q1 charge, और एक सेकंड वाला चार्ज मान लो आपके पास यहाँ पे है, ठीक है, ये कौन सा चार्ज है इस पे? Q2 charge इस पे है। क्लियर। अब देखो इसका अगर हम पोजीशन वेक्टर ले लें ओरिजिन से, देखो यहां से अगर ओरिजिन से इसका जो पोजीशन वेक्टर है ये वाला, ठीक है, ये इसका पोजीशन वेक्टर हो गया, इसे हम नाम दे देते हैं R1 का। R1 क्या है? पोजीशन वेक्टर किसका? Q1 charge का। और वैसे ही जो आपके पास Q2 charge है उसका पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा? R2। ठीक है, ये वाला क्या है इसका? R2 इसका पोजीशन वेक्टर हो गया Q2 charge का। क्लियर, ओके। अब देखो हम जब फोर्स की बात करते हैं तो दो चार्जेस के बीच का डिस्टेंस भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम क्या कर रहे हैं, देखो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर ले लेते हैं हम। अगर हम Q1 से Q2 की तरफ आ रहे हैं, ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होगा? देखो इस तरह से ये वाला, देखो इस तरह से ले लेंगे हम, ये वाला इस डायरेक्शन में अगर है Q1 से लेके Q2 तक, इसे हम R12 से डिनोट करेंगे। ये हो गया डिस्प्लेसमेंट वेक्टर दोनों के, दोनों चार्जेस के बीच में। कहां से किस, कहां से कहां जब हम आ रहे हैं Q1 से लेके Q2 की डायरेक्शन में, ठीक है, R12 हो गया। और अगर हम बात करें कहां से कहां, Q2 से Q1 की तरफ, तो जो आपके पास डिस्प्लेसमेंट वेक्टर होगा उसको मैं यहाँ डिनोट कर रही हूँ, ठीक है, ये वाला एक ही बात है, हम इसी, ये वाले, इस वाले डिस्टेंस की ही बात कर रहे हैं, पर ये आपको शो करने के लिए मैंने इधर ड्रॉ कर लिया, ठीक है। Q2 से Q1 की तरफ उसका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, उसे हम नाम दे देते हैं R two one, R two one, because two से वन की तरफ, तो इसको are to one और क्यू वन से लेके क्यू टू की तरफ जो ये वाला डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है ये आर वन टू, इसकी डायरेक्शन ये वाली है। क्लियर यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? ओके, अब देखो हम फोर्सेस की बात करते हैं, ठीक है। क्यू वन पे दोनों पे पॉजिटिव चार्ज है, क्यू वन और क्यू टू पे, ठीक है। क्यू वन चार्ज पे जो फोर्स लगेगी क्यू टू की वजह से इस, इस डायरेक्शन में लगेगी, रिपेल करेगा Q two charge Q one को, और वैसे ही जो क्यू टू पे च-, फोर्स लगेगी वो इस डायरेक्शन में लगेगी due to Q one. Q one charge भी क्यू टू को क्या करेगा, रिपेल करेगा, तो इस डायरेक्शन में लगेगी, ठीक है। तो हम देखो फोर्सेस की डायरेक्शन भी ड्रॉ कर देते हैं इस तरह से, एक फोर्स यहाँ लगेगी और एक फोर्स इस तरफ को लग रही है, ठीक है, ये वाली फोर्स और ये फोर्स। अब देखो इन फोर्सेस के नाम कैसे हमने करने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कहा हमने, देखो यहाँ पे जो फोर्स लगेगी ये कौन सी फोर्स है, जो फोर्स लग रही है फर्स्ट वाले चार्ज पे, फर्स्ट वाले चार्ज पे किस चार्ज की वजह से, सेकंड वाले चार्ज की वजह से, ठीक है। यहाँ बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, आपने ध्यान रखना है, ठीक है। एफ वन टू कौन सी फोर्स है जो फर्स्ट वाले चार्ज पे लग रही है, किसकी वजह से, सेकंड वाले की वजह से, इस डायरेक्शन में रिपेल करेगा। और ये वाली कौन सी फोर्स होगी, एफ सेकंड वाले पे लग रही है, देखो सेकंड वाले चार्ज पे लग रही है, किसकी वजह से, फर्स्ट वाले की वजह से, तो इस तरह से राइट डाउन करेंगे। सेकंड पे लग रही है फर्स्ट की वजह से। एफ वन टू क्या है, फर्स्ट वाले चार्ज पे लग रही है सेकंड की वजह से, और एफ टू वन सेकंड वाले चार्ज पे लग रही है फोर्स फर्स्ट वाले चार्ज की वजह से, इस डायरेक्शन में। क्लियर यहाँ तक? ओके, अब हम देखो वैल्यू फाइंड आउट करेंगे किसकी, हमें वेक्टर फॉर्म में राइट डाउन करना है। मान लो हम एफ वन टू को वेक्टर फॉर्म में राइट डाउन कर रहे हैं, एफ वन टू वेक्टर लगाएंगे अब हम, ठीक है। फर्स्ट पे फोर्स लग रही है सेकंड वाले की वजह से, तो देखो सबसे पहले तो हम यही राइट डाउन करेंगे, one upon four pi epsilon naught Q one Q two divided by. अब आपने एक और चीज ध्यान रखनी है, हम देखो अब किसकी बात कर रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की। हमारे पास दो हैं, R one two and R two one, ये इस डायरेक्शन में है और ये इस डायरेक्शन में है। हमें कौन सा लेना है, आपको हमेशा याद रखना है, हम कौन सा लेंगे जो फोर्स की डायरेक्शन में है। एफ वन टू किस डायरेक्शन में लग रही है, हम उसकी बात कर रहे हैं ना, एफ वन टू इस डायरेक्शन में है, तो जो इस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है हमने वो लेना है। तो इस डायरेक्शन में कौन सा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, ये वाला, कौन सा, are to one, तो हम ये वाला लेंगे यहाँ, लेंगे यहाँ पे are to one, इसका स्क्वायर। क्लियर है? ओके, अब हम वेक्टर फॉर्म की बात कर रहे हैं तो इसकी डायरेक्शन भी हम लेंगे, क्योंकि वेक्टर फॉर्म की बात कर रहे हैं, तो इसके साथ क्या कर देंगे हम, मल्टीप्लाई इसका unit vector R two one, eleventh में हमने पढ़ा है, ठीक है। यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर क्या शो करता है, उसकी डायरेक्शन शो करता है, और उसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, वन यूनिट, ठीक है। तो ये हो गया इसका यूनिट वेक्टर are to one का। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक क्लियर है ये चीज?
अब देखो हमें पता है are to one, जो ये है आपके पास R two one unit vector, unit vector को हम कैसे राइट डाउन करते हैं, R two one vector divided by R two one, इसका क्या लेंगे, मैग्नीट्यूड, इस तरह से ऐसे राइट डाउन करते हैं इसको हम। कोई प्रॉब्लम यहाँ पे, यूनिट वेक्टर कैसे लिखते हैं, वेक्टर डिवाइडेड बाय उसका मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो यही चीज हम यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आ जाएगी एफ वन टू की वैल्यू, एफ वन टू किसके बराबर आ जाएगा, one divided by four pi epsilon naught Q one Q two divided by, देखो यहाँ पे are to one, यहाँ पे हम राइट डाउन कर रहे हैं पहले, देखो are to one, इसकी जगह क्या राइट डाउन करना है हमने, R two one vector divided by R two one का मैग्नीट्यूड। देखो ये भी तो मैग्नीट्यूड ही है, है ना, are to one का स्क्वायर था यहाँ पे, और are to one मैं इसको दोबारा एक्सपेंड करके लिख लूँ, देखो आर, बहुत बच्चों को कंफ्यूजन रहती है यहाँ पे, देखो वैसे ये टॉपिक इलेवेंथ में बहुत अच्छे से हमने करवाया हुआ है। Are to one का स्क्वायर, ठीक है, ये वाली चीज, और इसकी जगह मैं क्या राइट डाउन कर रही हूँ, R two one vector divided by R two one. चाहे आप इसको वेक्टर लगा के मॉड में राइट डाउन करो या अगर आप सिंपली ऐसे राइट डाउन कर रहे हो are to one, तो इसका मतलब भी क्या होता है, ये क्या है, इसका मैग्नीट्यूड ही है। ऐसे राइट डाउन किया हमने, इसकी जगह सिंपल, इसकी जगह हमने ये वाली चीज राइट डाउन करी और कुछ नहीं किया। क्लियर, ओके। अब देखो इसी चीज को हम कैसे राइट डाउन कर लेंगे, मैं यहाँ पे राइट डाउन कर रही हूँ F one two, F one two क्या बन गया हमारे पास, one divided by four pi epsilon naught Q one Q two divided by, देखो are to one और are to one ये स्क्वायर था और यहाँ पे क्या हो गया are to one का क्यूब, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा are to one vector. इस तरह से राइट डाउन कर सकते हैं। बहुत से बच्चे कहते हैं नहीं तो यहाँ तो are to one का स्क्वायर होगा मैम, आपने क्यूब कैसे राइट डाउन कर लिया, है ना। इसलिए मैंने अच्छे से बताया क्या है, हमने आर जो कैप है यहाँ पे हम जो यूनिट वेक्टर राइट डाउन करते हैं इसको हम कैसे राइट डाउन कर सकते हैं, वेक्टर डिवाइडेड बाय उसका मैग्नीट्यूड। वेक्टर यहाँ आ गया, उसका मैग्नीट्यूड जो है वो इससे मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ क्यूब बन गया स्क्वायर की जगह। क्लियर, ये होगी इसकी वेक्टर फॉर्म। देखो एफ वन टू को हम इस तरह से राइट डाउन कर सकते हैं। वैसे अब आप एफ टू वन को भी राइट डाउन कर सकते हो। देखो एफ टू वन क्या होगा, one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by, देखो हम एफ टू वन की बात कर रहे हैं, अब कौन सा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर लेंगे जो टू वन की डायरेक्शन की तरफ है, एफ टू वन की बात कर रहे हैं, तो देखो आर वन टू है इस डायरेक्शन में, है ना, तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कौन लेंगे हम, आर वन टू, तो हमने यहाँ पे क्या लेना है आर वन टू इसका स्क्वायर और साथ में R one two cap unit vector, ठीक है, सिंपल। अब क्या करना है हमें, देखो अब मैं डायरेक्ट राइट डाउन करूंगी one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R, because यहाँ पे हम राइट डाउन कर लेते हैं आर वन टू जो कैप है इसे हम राइट डाउन कर सकते हैं R one two vector divided by R one two का मैग्नीट्यूड।
क्लियर? तो उसकी वजह से जब इस, इसकी जगह ये वाली वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, आर वन टू का क्यूब और यहाँ आ जाएगा आर वन टू वेक्टर। ये आ गया आपके पास किसकी value, F two one. Clear? तो देखो इस तरह से हम वेक्टर फॉर्म में राइट डाउन कर सकते हैं F one two and F two one को। अब देखो अगर इसी हमें थोड़ा एक्सटेंडेड फॉर्म में राइट डाउन करना है तो वो भी आपको आना चाहिए कैसे हम राइट डाउन कर सकते हैं। मान लो हमें are to one की वैल्यू फाइंड आउट करनी है एंड are one two की, तो उसके लिए देखो यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैंने देखो सेपरेट यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। क्या क्या था हमारे पास, ये वाला आपके पास क्या था, आर वन, ठीक है, ये आर वन था और ये क्या है आपके पास are to. Clear? Charges यहाँ पे राइट डाउन कर लेना, ठीक है। ये चार्जेस क्या है, ये क्यू वन है और ये क्या था, क्यू टू। क्लियर? ओके, ये देखो ये आपके पास आर वन है और ये आपके पास are to है, और आर वन टू किस डायरेक्शन में था, इस डायरेक्शन में। देखो ये वाला इस तरह से, ये क्या है आपके पास आर वन टू। अगर हम इसकी ये वाली डायरेक्शन, डायरेक्शन याद रखनी है, ठीक है, ये क्या है आर वन टू इस डायरेक्शन में। तो देखो अगर हमें, आपको इलेवेंथ में याद है हमने ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन भी किया था, ये वाला वेक्टर इसी डायरेक्शन में है, देखो इसकी डायरेक्शन भी सेम है, इसकी डायरेक्शन भी सेम है। जो जो थर्ड वाली क्लोजिंग साइड होती है, ठीक है, वो क्या देता है, उन दोनों का रिजल्टेंट देता है, है ना। तो इसका मतलब आर वन प्लस ये जो आपके पास आर वन टू है ये किसके बराबर आएगा, देखो are to की डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है इससे, ये आर वन और R one two same direction में है। क्लियर हो रहा है आपको? देखो यही पिक्चर ड्रॉ की है मैंने यहाँ पे, ये इसलिए अलग से किया कि आर वन टू अलग और are to one हम अलग से ड्रॉ कर सकें। R one plus R one two, देखो मैं यहाँ से राइट डाउन कर सकती हूँ क्या, R one plus R one two same direction में है, R one R one two किसके बराबर होगा, ये देखो इसकी क्लोजिंग साइड है तो ये इसका रिजल्टेंट हो गया, ये अपोजिट डायरेक्शन में है, है ना, तो ये किसके बराबर आ गया, are to के बराबर। क्लियर यहाँ तक? यहाँ से आर वन टू की वैल्यू फाइंड आउट कर लो, आर वन टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, R two minus R one के बराबर। क्लियर? इसी वाली वैल्यूज को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पुट कर सकते हैं, ठीक है। जब इस वाली वैल्यू को यहाँ पुट करेंगे तो हम एफ वन टू को कैसे राइट डाउन कर सकते हैं, देखो F one two simple one divided by four pi epsilon naught Q one Q two divided by, देखो हमने किसकी वैल्यू फाइंड आउट करी अभी, आर वन टू की। देखो सॉरी हमने फर्स्ट वाले की, हमने ये वाली वैल्यू पुट कैलकुलेट की अभी आर वन टू की, है ना, आर वन टू, तो एफ टू वन यहाँ पे हम राइट डाउन करेंगे, ठीक है, because हमने क्या किया, इसकी वैल्यू पहले फाइंड आउट कर ली। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आर वन टू की वैल्यू है, ठीक है, ये वाली वैल्यू ये हम यहाँ पुट करेंगे तो एफ टू वन की वैल्यू आएगी। क्लियर हुआ? यहाँ पे देखो ये एफ टू वन होगा। क्लियर, एफ टू वन इसकी वैल्यू किसके बराबर आएगी, देखो ये सब चीज, और आर वन टू की जगह हमने ये वाली वैल्यू पुट कर देनी है, ठीक है। यहाँ हम राइट डाउन कर सकते हैं R two minus R one, इसका मैग्नीट्यूड होगा इसका।
है ना, इसके मैग्नीट्यूड का यहाँ पे क्यूब, और यहाँ पे हम राइट डाउन कर सकते हैं इसको R two minus R one vector. Clear? इस तरह से इस वाली चीज को हम ऐसे राइट डाउन कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम? मे भी अच्छे से विजिबल ना हो तो मैं दोबारा राइट डाउन कर लेती हूँ। देखो यहाँ क्या लिखा हमने, एफ ये है टू वन, ठीक है, equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R two minus R one cube, और यहाँ आ जाएगा R two minus R one vector. ऐसे आप राइट डाउन करोगे। क्लियर हो गया? ओके, अब हम वही वाली चीज़, अब हम किसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे? हमने आर वन टू की की, वैसे are to one की भी फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो कैसे, ये वही है आर वन और ये क्या है आपके पास are to, इसका पोजीशन वेक्टर, ठीक है। और are to one किस डायरेक्शन में होगा? इस डायरेक्शन में। देखो मैं थोड़े दूर कर रही हूँ ताकि आपको एरो दिख जाए, इस डायरेक्शन, ये वाला, ठीक है। ये क्या है आपके पास are to one. अब यहां से are to one की वैल्यू बताओ क्या होगी। देखो ये और ये दोनों सेम डायरेक्शन में है और क्लोजिंग साइड ये वाली है, अपोजिट डायरेक्शन में है, तो मींस are two plus, ऐसे हम अप्लाई करेंगे। देखो इसको are to same direction में है तो R two plus R two one same direction में है, और थर्ड जो क्लोजिंग साइड है ये अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये क्या हो गया इसका रिजल्टेंट, ये किसके बराबर हम राइट डाउन कर सकते हैं, आर वन के बराबर। अब यहां से देखो हम are to one की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, क्या आ गई, R one minus R two. अब ये वाली जो वैल्यू है are to one, ये हम इस वाले में पुट कर देंगे, फर्स्ट वाले में, एफ वन टू, तो एफ वन टू की वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं एक्सटेंडेड फॉर्म में, ठीक है। ये वाली वैल्यू कहाँ पुट करनी है, यहाँ पे करनी है। क्लियर? अब देखो are to one ये वाली वैल्यू हमने किस में पुट कर दी, यहाँ पे are to one में, तो एफ वन टू हमारे पास आ जाएगा इस तरह से। ये वाली वैल्यूज यहाँ पुट कर दी, इस तरह से वेक्टर फॉर्म में राइट डाउन कर सकते हो। ये एफ टू वन को इस तरह से राइट डाउन करोगे, एफ वन टू को इस तरह से राइट डाउन कर सकते हो। तो देखो आज हमने vector form of Coulomb law के बारे में अंडरस्टैंड किया। I think आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.